So good morning dear students, कैसे हैं आप सब लोग? उठ जाओ भाई जल्दी जल्दी, सोते मत रहो। उठ जाग मुसाफिर भोर भई, अब रैन कहाँ जो सोवत है। उठ जाइए जल्दी से। neet 2021 के योद्धाओं, neet 2021 के सेनानियों, इतनी देर तक सोते रहोगे तो कैसे काम चलेगा? उठ जाओ जल्दी से, हमारा सेशन स्टार्ट हो चुका है। लाइव कर दीजिए इसको, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। तब तक मैं कुछ बेसिक एलिमेंट्री बातें आप लोगों से करता हूँ। आशुतोष, प्रीति, मुनीरा मीर, ठीक है, कुछ बच्चे हैं जो रोज़ाना टाइम पर उठ जाते हैं। आशुतोष भी रोज़ाना जल्दी उठ जाते हैं, प्रीति भी जल्दी उठ जाती है। बाकी बच्चों की हैबिट धीरे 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 डेवलप होगी। चलो जी, neet 2021 जोश, ये हमारा बैच है जिसमें हम लोग 90 डेज में पूरा का पूरा सिलेबस कवर कर रहे हैं और ये हमारी टीम है। मैं आपको जूलॉजी पढ़ा रहा हूँ सुबह 7 बजे, इसके ठीक बाद आपको अंकित सर फिजिक्स पढ़ाते हैं, फिर उसके बाद शिवानी मैम आपका बॉटनी पढ़ा रही हैं, रोहित सर केमिस्ट्री पढ़ा रही हैं, केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, और अर्चना मैडम आपको फिजिक्स। फिजिक्स की दो पैरेलल क्लासेस चल रही हैं आपकी, जिससे बहुत एफिशिएंटली 90 डेज में आपका सिलेबस पूरा हो सके। तो आप लोगों को करना बस इतना है कि रूटीनली इन सेशंस में प्रेजेंट रहिए, बने रहिए और अटेंड कीजिए कॉन्टिन्यूटी के साथ, कमिटमेंट के साथ। एनर्जी लेवल थोड़ा हाई रखिए, कॉन्फिडेंस अच्छा रखिए और मेहनत कीजिए। हम लोग तो खैर वर्कआउट कर ही रहे हैं आप लोगों के साथ में, पूरे एफर्ट हम लोग लगा रहे हैं, तो आप लोगों की तरफ से कुछ चीज़ें रेसिप्रोकेट होनी चाहिए, है ना। इस टीम के साथ जुड़े रहिए। Let's Crack NEET UG की जो टीम यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, 100% आप मान करके चलेंगे 90 डेज में हम ये पूरा काम कर देने वाले हैं, है ना। फर्स्ट लेग हमारा कंप्लीट होने को, अब इस नेक्स्ट मंथ से वापस कुछ और पेस हम पकड़ेंगे, धीरे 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 सारी चीज़ें कर देंगे। इसी तरीके से neet 2022 की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उन बच्चों के लिए भी एक बैच हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है। इवनिंग 4 पी एम से ये स्टार्ट होता है और रात को 9 तक चलता है। इसमें भी टीम हमारी सेम है और इस बैच का नाम है मिशन 2022 प्लस बोर्ड 2021, जिनका इंटीग्रेटेड मैनर में प्रिपरेशन चल रहा है, ठीक है ना। तो इवनिंग में भी आप आ सकते हैं। यहाँ Animal Kingdom का सेगमेंट चल रहा है, ऑब्वियस सी बात है। और Animal Kingdom में याद कीजिए कल हमने नॉन कॉर्डेटा का सेगमेंट पूरा कर लिया था। नॉन कॉर्डेटा के सेगमेंट के बाद आज हम Hemichordata और कॉर्डेटा इन चीज़ों पर डिस्कशन करने वाले हैं। उससे पहले ज़रा प्लस कोर्स की खूबियों की तरफ एक नज़र डाल लीजिए, क्योंकि प्लस बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप किया गया, खूबसूरत और मुझे यूँ कहना चाहिए बहुत इन्फॉर्मेटिव और साइंटिफिकली डिजाइंड प्लेटफॉर्म है। जिन बच्चों ने अभी तक प्लस सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लस को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। जितने फीचर्स आपको दिख रहे हैं ये तो सब अपनी जगह पे हैं ही, बट ऑन द गो एक रेडी रेकनर की तरह, एक रेफरेंस, अ, एप्लीकेशन की तरह हमेशा आपके पास में वो रहेगा, ठीक है। जब भी आप कहीं पर भी हैं, घूम रहे हैं, जा रहे हैं, कहीं जर्नी में हैं, कुछ भी कर रहे हैं, this learning app will keep you busy in learning different aspects of different subjects from top most educators all over the India.
और ये आपके बैचेज अभी स्टार्ट हुए हैं, देखिए नर्चर बैच स्टार्ट हुआ है। और इसमें अगर आप Subscription लेते हैं, देखिए आपको बहुत लंबा Subscription लेने की ज़रूरत नहीं, आप तो 2021 में अपीयर हो रहे हैं, so this is strongly recommended from my side कि एटलीस्ट 3 मंथ का Subscription आप ले लें। ये जो 3 मंथ का Subscription आप लेंगे, बहुत बहुत रीजनेबल सा फ़ी है इसका, ये देखिए। और इसमें भी आपको 10% का स्कॉलरशिप मिल जाना है, डिस्काउंट मिल जाना है when you will use this code BDEV. Do remember this and use it while subscribing any of the course. आप सीधे मेरे कॉन्टैक्ट में आ जाएंगे, मेरी मेंटोरशिप में आ जाएंगे, and that will be quite beneficial for you as well as for other students. अच्छा, कॉम्बैट जो है ये संडे को होने वाला है भाई, इसके लिए तो रजिस्टर करवा ही लो, इससे तो आपसे कोई चार्ज भी नहीं लिया जा रहा है, कोई फीस भी नहीं ली जा रही है, ठीक है ना। कोड वही है अपना, इस्तेमाल करो कोड BDEV, एनरोल कर लो, स्कॉलरशिप है। अच्छा, इसमें आपके रैंक वगैरह आ गई अच्छी, अच्छा आपने स्कोर कर लिया तो पूरी पॉसिबिलिटी है। देखो फोर सी आर प्लस का ये पूल है जिसमें से आपके स्कॉलरशिप्स डिस्ट्रीब्यूट होंगे, और इस बात की संभावना है, पॉसिबिलिटी है कि जो टॉप 3 विनर्स हैं, अगर आप इन टॉप 3 में आते हैं, you will get 100% scholarship on the Subscription, यानी आपको एक भी पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा। और ये केवल 1 घंटे का टेस्ट है, इलेवेंथ, ट्वेल्थ और थर्टींथ के लिए अलग-अलग तरीके से सेपरेट मैनर में डिज़ाइन किया गया है। 28 क्वेश्चंस हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, biology में से रिलेटिव स्कोरिंग होनी है, वीकली कंटेस्ट है, तो इसमें तो आपको एनरोल करना ही चाहिए। और कोड याद रखें, BDEV, use this code while subscribing और enrolling yourself for Unacademy Combat also. तो I from my side would strongly recommend all of you to enroll for Unacademy Combat point one and please subscribe Unacademy Plus at least for 3 months. 3 महीने नहीं करना चाह रहे हो तो 1 महीने लो पहले, आपको कुछ आइडिया लगेगा, क्योंकि वहाँ जो एक डाउट रिमूवल सेशंस चल रहे हैं या जो काउंसलिंग सेशंस चल रहे हैं या वहाँ जो थ्योरी या प्रैक्टिस कोर्सेज भी चल रहे हैं, उनका पेस और उनका डेकोरम थोड़ा सा अलग है। तो ये लगभग उस तरीके की बात हो गई कि ये यूट्यूब के सेशंस जो हैं ये तो आपका काम कर ही देंगे, लेकिन इसके बाद अगर कोई भी और, अ, हमें बैकएंड पर सपोर्ट चाहिएगा, वो सारा सपोर्ट हमें Unacademy Learning App से मिलता रहेगा। ये तो सारा कोर्स आपके लिए फ्री है ही, हम लोग एफर्ट कर ही रहे हैं, तो बहुत नॉमिनल फी में अगर आप प्लस पर आ जाते हैं that will be highly beneficial for you, ठीक है। सिंसियरली मैं आपको ये एडवाइस कर रहा हूँ। आ, शफानाज, 1 साल की फीस आपको बताई ना अभी, अगर 1 ईयर Subscription पे आप जाते हैं तो that will come around 3200 rupees per month, ठीक है ना। एक महीने का लगभग इतना पड़ेगा, 38,500 टोटल है और 3200 के आसपास पर मंथ पड़ेगा। इसमें से भी 10% आपका ऑफ हो जाना है, है ना। जैसे ही आप ये कोड इस्तेमाल करेंगे 10% इसमें ऑफ हो जाएगा। तो आप मुझे, अ, अगर मुझे फॉलो कर रहे हैं Unacademy पर, Unacademy के पोर्टल पर अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो आप मुझे सीधे मैसेजेस भी भेज सकते हैं वहाँ पे। कोई भी क्वेरी हो, प्लस को सब्सक्राइब करने में कोई परेशानी आए, कोई दिक्कत आए, you can contact me directly. मेरा जो ग्रुप है पर्सनल, उस पर भी आप भेज सकते हैं। मुझे आप सीधे, अ, Unacademy Learning App के थ्रू भी मैसेजेस भेज सकते हैं। बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आते हैं और आपने देखा होगा कि मैं सारे के सारे मैसेजेस को रिवर्ट भी करता हूँ, रिप्लाई करता हूँ, है ना। ज़्यादातर मैसेजेस को मैं रिप्लाई करता हूँ, ठीक है। वालेकुम अस्सलाम बेटा। सदफ, सदफ का मतलब जानते हो कि क्या होता है? क्यों Sadaf? What is the meaning of Sadaf? आपका जो नाम है बड़ा अच्छा नाम है, सदफ का मीनिंग बताओ जरा। हम्म। <laughs> सदफ, सदफ को रोशनी नहीं कहते बेटा, सदफ होता है मोती, ठीक है। पर्ल, पर्ल जो है, मोती जो है, उसे सदफ कहा जाता है, है ना। दिस इज नॉट रोशनी। तो अब ठीक से, ठीक से मीनिंग, अपने नाम का मीनिंग सही पता होना चाहिए ना तुमको। चलो कोई बात नहीं, कल मैंने आपको एकाइनोडर्मेटा पढ़ा दिया था। हाँ वंशिका, आप रिकॉर्डेड लेक्चर देख लेना और यूट्यूब पर मैं कंप्लीट कराऊंगा ही, है ना। हाँ शशि, वो पोइट्री एक अलग जोन है, उसके लिए अलग फोरम होते हैं जिसमें हम लोग जाते हैं। कई बार हमें बुलाया जाता है तो हम जाते हैं वहाँ पे। This is not the forum of poetry, उसके भी कुछ वीडियोस आपको मिल जाएंगे, you can go through them on YouTube also. चलो एकाइनोडर्मेटा कल आपको पढ़ा दिया था, याद करो। ये स्टारफिश वगैरह हमने पढ़ लिए थे। वाटर वेस्कुलर सिस्टम या एम्बुलैक्रल सिस्टम जो बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है, जो पूरे Animal Kingdom में केवल एकाइनोडर्मेट में ही एग्जिस्ट करता है, ये हमने पढ़ लिया था। और कल मैंने आपको बड़ी खास बात एक बताई थी कि एंटेरोसिलोम और ड्यूटेरोस्टोमिक कंडीशन, केवल ये दो चीजें हैं जिनकी वजह से एकाइनोडर्मेटा को सबसे डेवलप्ड फाइलम हम कंसीडर कर लेते हैं, और कोई कारण नहीं है, कोई रीजन नहीं है, कोई रीजन नहीं है कि हम एकाइनोडर्मेटा को हायर पेडेस्टल पर रखें, क्योंकि एकाइनोडर्मेटा के ज्यादातर most of the features of echinodermates actually resembles with coelenterates और we can say lower vertebrate. Symmetry radial है, डिफ्यूजन से एक्सक्रीशन हो रहा है, डिफ्यूजन से रेस्पिरेशन हो रहा है, है ना। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म सेसाइल हैं। देखो ये देखो, ये सी लिली है, ये सेसाइल है, पौधे के जैसा दिखाई देता। बहुत वक्त तक तो ऐसी बात थी कि इसको Animal Kingdom में इंक्लूड ही नहीं किया गया था, क्योंकि पता ही नहीं था कि ये, अ, जो है हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है इसमें और ये एनिमल्स में इंक्लूड किया जाए। ये फेदर स्टार है, ठीक है, ये कहीं से एनिमल जैसे दिखाई नहीं देते हैं, पौधों के जैसे दिखाई देते हैं, दे रिजेंबल विद प्लांट्स। तो इस वजह से एकाइनोडर्मेटा को पहले इसमें इंक्लूड नहीं किया जाता, अब एकाइनोडर्मेटा को इसमें इंक्लूड कर लिया जाता है।
बेटा देखो, एक तो सेशन को लाइक कर दो जल्दी से और शेयर कर दो, ठीक है, जिससे जिन लोगों को अभी वो जागृति की अवस्था में नहीं आए हैं, जिनका अभी आंखें जिनकी नहीं खुली हैं, वो तुरंत प्रभाव से उठ जाएं और उठने के बाद में सेशन में आ जाएं, पढ़ना शुरू कर दें, ठीक है। तो तुम्हारे लिए बहुत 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 ज़रूरी है ये। एकाइनोडर्मेटा पढ़ लिया, आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं दैट इज Hemichordata. अब थोड़ा सा फोकस्ड होके बैठ जाओ सारे के सारे बच्चे, और फोकस्ड होके जब बैठोगे तो Hemichordata के बारे में तुम्हें पता चलेगा। हेमी का मतलब क्या होता है बच्चों? हाफ, और कॉर्डेटा तो आप समझते ही हैं, यानी कि हाफ कॉर्डेट्स। हाफ कॉर्डेट्स को हमने क्या कहा? Hemichordata. हाफ कॉर्डेट तो हमें तब पता चलेगा जब हमें पहले कंप्लीट कॉर्डेट या फुल कॉर्डेट्स के बारे में पता हो, अदरवाइज तो हम हाफ भी कैसे पता लगाएंगे भाई, ठीक है ना। हाफ भी कैसे पता लगाएंगे जब तक हमें फुल कॉर्डेट पता नहीं है। तो अभी फुल कॉर्डेट समझाऊंगा आपको, थोड़ा सा इंतजार कीजिए। पहले जरा इनके करेक्टर्स देख लें। They are exclusively marine watered, केवल मरीन वाटर में मिलते हैं। ये ऑर्गेनिज्म जो दिख रहा है ना आपको, ये है हर, अ, आपका बेलेनोग्लॉसस, ठीक है ना। वर्म लाइक अपीयरेंस है इसकी, देखो जरा आपको दिखाई दे ही रहा होगा बिल्कुल। और इसकी बॉडी के डिवीजन बड़े स्पेसिफिक होते हैं। इन डिवीजन्स की तरफ आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो डिवीजन है इसको तो हम कह रहे हैं प्रोबोसिस, ये जो दिखाई दे रहा है ये है कॉलर, और ये जो पीछे वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है ये है ट्रंक, ठीक है। तो बॉडी का डिवीजन बड़ा स्पेसिफिक है, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक। एक ये चीज भी पूछ ली जाती है। सीलोम का पैटर्न तो आप जानते ही हैं। अब इसके बाद यानी इकाइनोडर्मेटा के बाद सब में एंटेरोसीलोम ही है, एकाइनोडर्मेटा, Hemichordata और कॉर्डेटा। अब इनमें एक छोटा सा रॉड के जैसा स्ट्रक्चर अपीयर होता है जिसे हम कहते हैं स्टोमोकॉर्ड। अच्छा, कॉर्डेट्स में एक स्ट्रक्चर अपीयर होता है जिसका नाम है नोटोकॉर्ड, ठीक है। तो यहां नोटोकॉर्ड तो नहीं बन रहा, लेकिन उससे कंपेयर की जाने, की जा सकने वाली एक स्ट्रक्चर अपीयर हो रही है जिसका नाम है स्टोमोकॉर्ड, ठीक है। जो बेसिकली एक सपोर्टिव स्ट्रक्चर है, रॉड के जैसा, छड़ के जैसा सॉलिड स्ट्रक्चर है, छोटा सा, पूरी बॉडी में स्प्रेड नहीं होता, एक छोटे से हिस्से के अंदर होता है। डॉर्सल गिल स्लिट्स, अब गिल स्लिट यूजुअली होती है यहाँ लेटरल साइड वॉल्स पर। फिशेज में अगर आप देखेंगे तो लेटरल गिल स्लिट्स मिलेंगे, है ना, कभी भी डॉर्सल नहीं होते, लेकिन यहाँ गिल स्लिट है, डॉर्सल है। ब्लड वेस्कुलर सिस्टम होता है इनका ओपन, फर्टिलाइजेशन इनका एक्सटर्नल है और इनका डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है। इनके लार्वा का नाम कई बार पूछा गया है, दैट इज टॉर्नेरिया। और इसमें आपको एक ही ऑर्गेनिज्म का नाम याद रखना है, सिंगल ऑर्गेनिज्म का, जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। इसका नाम क्या है भाई, बताओगा क्या कोई?
कौन कौन बच्चे बता सकते हैं भाई? पढ़े लिखे बच्चे कितने हैं जिनको चीजें याद हैं? कौन बताएगा इसका नाम? What is this organism? शाबाश कृष्ण मोहन, अभी डिस्कस करते हैं बेटा, जस्ट अ मिनट। मैं आपको अभी हाफ कॉर्डेट फुल कॉर्डेट बताऊंगा। भगवती पातीदार, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। भगवती ने सबसे पहले और सबसे सही जवाब दिया है, वेरी गुड। ये है आपका बेलेनोग्लॉसस और इसका एक और नाम है दैट इज टंग वर्म। तो इस फाइलम में आपको बस ये एक ही नाम याद रखना है, बेलेनोग्लॉसस या टंग वर्म। कई जगह इसको ग्लॉसोबेनेसस भी लिख दिया जाता है, पर आप बेलेनोग्लॉसस याद रखें, और नोन एज टंग वर्म। ये क्या ट्यूबिकॉलस होते हैं, एक टर्म और इस्तेमाल होता है इनके लिए। ट्यूबिकॉलस का मतलब क्या होता है? होते तो ये पानी में है, लेकिन अपने चारों तरफ म्यूकस का एक ट्यूब बना के रखते हैं और उस ट्यूब में रहते हैं। ये ऐसे ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं ट्यूबिकॉलस। ठीक है, ठीक है, अभी तो सबका आंसर आ गया मेरे पास में, मीर का, वैष्णवी का, सदफ का, फार ब्रोकन फार्म, राहुल। लेट मत हुआ करो बेटा, उठ जाओ सारे के सारे, और बाकी बच्चों को भी उठा दो जो उठे नहीं हैं अभी तक। ठीक है, अब यहां से मैंने क्या टर्म इस्तेमाल किया भाई, हाफ कॉर्डेट। ये बात अभी आपको समझ में नहीं आई होगी। ये बेसिकली कनेक्टिंग लिंक है, connecting link between non chordata and chordata. Half chordate का कंसेप्ट आपको तब तक समझ में नहीं आ सकता जब तक आपको कंप्लीट कॉर्डेट पता न हो कि कॉर्डेट्स के बेसिक फीचर्स क्या होते हैं। जब तक आपको ये नहीं पता होगा तब तक आप हाफ कॉर्डेट का मीनिंग नहीं समझ सकते। तो मैं इस फाइलम पर एक बार वापस लौट के आऊंगा, इसके दो करेक्टर्स आपसे वापस डिस्कस करूंगा। पहले इसके आगे वाला यानी हमारा आखिरी जो फाइलम है उसकी तरफ हम मूव करें। हमारा आखिरी जो फाइलम है वो है कॉर्डेटा। यहां एक डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, इसको मैं फिर से ड्रॉ करूंगा आपके लिए। लेकिन कॉर्डेटा के कुछ बेसिक करेक्टर्स होते हैं। किसी भी ऑर्गेनिज्म को कॉर्डेटा में केवल तब क्लासिफाई किया जाएगा only in the case when four basic characters exist और अपीयर इन इट। ये चार करेक्टर्स क्या हैं? सबसे पहला तो नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड एक रॉड के जैसा, छड़ के जैसा स्ट्रक्चर होता है। इस डायग्राम में आपको ये जो दिखाई दे रहा है, दिस इज, ये छड़ के जैसा स्ट्रक्चर होता है जो कि बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ओरिजिन में मीजोडर्मल होता है, तो नोटोकॉर्ड होना चाहिए। फिर आ, दूसरे नंबर पर डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड होना चाहिए। ये जो दिखाई दे रहा है आपको खोखला सा एक पोर्शन दिखाई दे रहा है ना, hollow structure, dorsal tubular nerve cord, जिसके आगे वाले हिस्से से तो ब्रेन बनेगा, जैसे अगर मैं हमारी बॉडी में बात करूं, पीछे वाले से स्पाइनल कॉर्ड बनेगा।
ये इनका एलिमेंट्री कैनाल है, तो फेरिंजियल गिल स्लिट भी आपको दिखाई दे रहे हैं। देखो लेटरल साइड वॉल में, फेरिंग्स की लेटरल साइड वॉल पर आपको, अ, ये गिल स्लिट्स दिखाई दे रहे हैं, और पीछे की तरफ, एनस के पीछे की तरफ आपको पोस्ट एनल टेल दिखाई दे रहा है। ये डायग्राम अभी आपको प्रॉपरली समझ में नहीं आया होगा, मैं इसको फिर से ड्रॉ करता हूँ थोड़ा सा बड़ा करके, और जब मैं बनाऊंगा तो बनाते वक्त आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली ये कैसा स्ट्रक्चर है। तो बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर्स के लिए सबसे पहले मैं एक डायग्राम आपके लिए ड्रॉ करता हूं, जस्ट अ मिनट। देखिएगा, ये किसी टिपिकल कॉर्डेट का स्ट्रक्चर हम ड्रॉ कर रहे हैं बेटा, जस्ट अ मिनट। ये एक टिपिकल कॉर्डेट है, ये देखो, ये एक टिपिकल कॉर्डेट आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। और इस टिपिकल कॉर्डेट में मैं ये जो बीच में बना रहा हूं ना, ये एलिमेंट्री कैनाल है इसका, ध्यान से देखिएगा भाई सारे के सारे बच्चे, ये एलिमेंट्री कैनाल पीछे की तरफ जाके ओपन हो रहा है। अब देखिए इसकी बॉडी का ये तो डॉर्सल है पोर्शन, मैं यहां लिख रहा हूं डी, डी का मतलब है डॉर्सल, यहां लिख रहा हूं वेंट्रल, ये बॉडी का एंटीरियर एंड है और ये बॉडी का पोस्टीरियर एंड है, ठीक है साहब। अब जरा ध्यान दीजिएगा, सबसे पहली चीज जो मैंने आपको बताई वो ये, रिवर्स चल लेते हैं, चलिए। इनकी बॉडी में यहां एक dorsal hollow tubular nerve cord मिलेगा। ये देखो, ये खोखला सा स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये है dorsal tubular nerve cord, body के डॉर्सल सरफेस पर मिलेगा, खोखला होगा, ठीक है। दूसरे नंबर पर देखो जरा, यहां ये आपको दिखाई देगा छड़ के जैसा स्ट्रक्चर, रॉड के जैसा स्ट्रक्चर जो पूरी बॉडी में फैला हुआ है। और ये जो रॉड के जैसा स्ट्रक्चर पूरी बॉडी में फैला हुआ है, इसका ही नाम हमने क्या रखा है, नोटोकॉर्ड। देखो जब किसी भी कॉर्डेट का डेवलपमेंट होता है तो शुरू में इनिशियली उसकी बॉडी में कोई भी सपोर्टिव स्ट्रक्चर नहीं होता। पहला जो सपोर्टिव स्ट्रक्चर उसकी बॉडी में अपीयर होता है वो पहला सपोर्टिव स्ट्रक्चर ही क्या कहलाता है भाई, नोटोकॉर्ड। फिर तीसरे नंबर पर आपको ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे आ, आपका एलिमेंट्री कैनाल। एलिमेंट्री कैनाल में ये फेरिंग्स वाला रीजन है जिसमें यहाँ आपको दिखाई दे रहे हैं गिल स्लिट्स। ये मैंने कुछ गिल स्लिट्स बना दिए। Now let me label this diagram for all of you. सारे बच्चे ध्यान से देखेंगे भाई, सुनो। एंटीरियर एंड पर ये क्या दिख रहा है आपको? माउथ। कोई भी चीज समझ में नहीं आए तो आप तुरंत प्रभाव से पूछ लेंगे। This is mouth. ये एलिमेंट्री कैनाल है, एलिमेंट्री कैनाल। ये पीछे की तरफ जो अपर्चर दिखाई दे रहा है, इस अपर्चर को या तो हम कहेंगे एनस, लेकिन सब में एनस नहीं होता, कुछ में क्लोएका भी होता है। तो साहब दोनों चीजें आ गई। ऊपर की तरफ आपको दिखाई दे रहा है डॉर्सल ट्यूब्यूलर नर्व कॉर्ड, ये डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड दिखाई दे रहा है। फिर यहां आपको रॉड के जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, नोटोकॉर्ड, ये नोटोकॉर्ड है। और पीछे की तरफ यहां से लेकर के यहां तक ये जो हिस्सा दिखाई दे रहा है, इसे हम कहेंगे पोस्ट एनल टेल। तो अब अगर आपसे कभी बेसिक कैरेक्टर्स कॉर्डेट के पूछे जाते हैं तो इन चार बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर्स की तरफ हमेशा आपको ध्यान देना है। सबसे पहला बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर क्या है? नोटोकॉर्ड। अभी सबके बारे में एक्सप्लेन करता हूं। दूसरे नंबर पर है आपका डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड, ये लीजिए। तीसरे नंबर पर है आपका, अच्छा ये गिल स्लिट्स के बारे में मैंने मेंशन नहीं किया, जस्ट अ मिनट। ये आपको दिखाई दे रहे हैं पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स, ये तीसरे नंबर का करेक्टर है। और आखिरी करेक्टर है आपका पोस्ट एनल टेल, ठीक है ना। First, second, third and fourth, ये किसी भी कॉर्डेट के चार बेसिक फीचर्स हैं। अब जरा ध्यान से समझो, ध्यान से समझो सारे के सारे बच्चे। बेटा एक तो देखो सेशन लाइक कर दो और शेयर कर दो, बाकी बच्चों को सेशन में बुलाओ जिससे कि उनको भी चीजें समझ में आए। होता क्या है, ये टिपिकल कॉर्डेट है। जब मैं कहता हूं टिपिकल कॉर्डेट, इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई ऑर्गेनिज्म है। कहने का मतलब ये डायग्राम कॉर्डेट्स के बेसिक करेक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना।
सबसे पहली चीज के बारे में जानिए, नोटोकॉर्ड। ये जो छड़ के जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है ना बीच में, डंडे के जैसा, रॉड के जैसा, ये हमारी बॉडी में या किसी भी कॉर्डेट की बॉडी में बनने वाला पहला सपोर्टिव स्ट्रक्चर है, first supportive structure during embryonal development. तो ये बनना ही चाहिए एसेंशियली। अगर ये नहीं बनेगा तो ऑर्गेनिज्म को कॉर्डेटा में क्लासिफाई हम लोग नहीं कर पाएंगे। दूसरा, कल मैंने आप लोगों से डिटेल में डिस्कस किया था कि कॉर्डेट्स में अगर नोटोकॉर्ड एग्जिस्ट करे, नर्व कॉर्ड एग्जिस्ट करेगा तो वो नर्व कॉर्ड यहां होगा बॉडी के डोर्सल सरफेस पर, और दूसरी बात यह कि वो हॉलो होगा। नॉन कॉर्डेट में अगर हम बात करेंगे तो वो बॉडी के वेंट्रल सरफेस पर होगा और सॉलिड होगा, हॉलो नहीं होगा। ठीक है साहब, ये एलिमेंट्री कैनाल दिख रहा है। एलिमेंट्री कैनाल में फेरिंग्स के दोनों तरफ आपको दिखाई दे रही हैं पेयर्ड फेरिंजियल गिल स्लिट्स। और आखिरी चीज एनस या क्लोएका के बाद में ये टेल वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है आपको, जिसे हम कहते हैं पोस्ट एनल टेल। अब सुनो बात को, आपके दिमाग में ये आएगी कि ये बेसिक कॉर्डेट करेक्टर्स हैं, लेकिन हमारी बॉडी में तो ये करेक्टर्स होते ही नहीं है। ऑब्वियस सी बात है, ये चीज दिमाग में आएगी। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी बॉडी में इनमें से कौन सा करेक्टर है इस वक्त, तो केवल एक करेक्टर एग्जिस्ट कर रहा है, वो है ये डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड, जिसका आगे वाला हिस्सा ब्रेन में बदल गया है, पीछे वाला हिस्सा स्पाइनल कॉर्ड में बदल गया है। न तो इस वक्त आपकी बॉडी में नोटोकॉर्ड है, न आपके ये फेरेंजियल गिल स्लिट है, न आपकी बॉडी में टेल है, but still you are classified in chordates. What does it means कि जब आपका एम्ब्रियोनल डेवलपमेंट हो रहा था, सुनो, तो एम्ब्रियोनल डेवलपमेंट के दौरान कुछ वक्त के लिए, कुछ समय के लिए नोटोकॉर्ड भी बना था, कुछ समय के लिए गिल स्लिट्स भी बने थे, कुछ समय के लिए पोस्ट एनल टेल भी बना था, बाद में ये डिसअपियर हो गए। तो जब हम कहते हैं बेसिक कैरेक्टर्स ऑफ कॉर्डेट्स, तो कहने का मतलब ये है कि ये चार कैरेक्टर लाइफ साइकिल की किसी न किसी स्टेज में अपीयर जरूर होने चाहिए। जरूरी नहीं है चारों एक साथ दिखें, जरूरी नहीं है चारों थ्रू आउट द लाइफ एग्जिस्ट करें, बिल्कुल जरूरी नहीं है, लेकिन अपीयर जरूर होने चाहिए, बाद में चाहे डिसअपियर हो जाए। तो ये चार कैरेक्टर अगर एक साथ या अलग-अलग वक्त पर अपीयर हो गए तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या कह देते हैं भाई, कॉर्डेट, और कॉर्डेटा में उसको क्लासिफाई कर दिया जाता है। समझ में आई कि नहीं कहानी? कमेंट बॉक्स में सारे बच्चे, अरे बाप रे, इसमें किसी ने लाइक ही नहीं कर रखा है, नालायकों। 70-80 के आसपास बच्चे इसको लाइव देख रहे हैं सेशन को। अभी मैंने देखा लाइक्स ओनली 50-60, ये क्या कर रहे हो, जल्दी से करो, चैटिंग वैटिंग बंद करो, पहले जो करने का काम है जरूरी काम है। आ रही है बात समझ में? कॉर्डेटा का मामला क्लियर हुआ कि नहीं? कॉर्डेटा का मामला क्लियर हुआ कि नहीं? Give me a thumbs up, या तो थम्स अप देंगे या यस लिखेंगे कमेंट बॉक्स में, तो मुझे पता चलेगा कि ये डायग्राम और ये पूरी कहानी आप लोगों को समझ में आ गई है, तो मैं आगे प्रोसीड करूंगा। शाबाश।
क्लियर है सबको? जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया वो लाइक भी करेंगे जल्दी से, है ना? शाबाश शाबाश, बहुत अच्छे। अब जरा वापस पीछे की तरफ चलें। अब आपको कंप्लीट कॉर्डेट पता चल गया ना, now you have developed an understanding कि कंप्लीट कॉर्डेट किसे कहते हैं, ये आपको जानकारी हो गई। जब कंप्लीट कॉर्डेट की जानकारी हो गई तो अब आप हाफ कॉर्डेट की जानकारी भी ले सकते हैं। Hemichordata में क्या बताया था आपको, देखना क्या लिखा था, हाफ कॉर्डेट्स। तो भैया ये हाफ कॉर्डेट का मतलब क्या है, जो चार करेक्टर आपने पढ़े हैं ना, कौन कौन से, notochord, dorsal tubular nerve cord, gill slits, post anal tail, चार चीजें पढ़ाई हैं आपको। तो नोटोकॉर्ड नहीं है इसमें। देखो चार करेक्टर्स में से सबसे पहली चीज मैं मेंशन करूं, they do not possess notochord, लेकिन नोटोकॉर्ड से मिलता जुलता एक स्ट्रक्चर है जिसका नाम है स्टोमोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड नहीं है ये, दिस रिजेंबल्स विद नोटोकॉर्ड। फिर दूसरा है nerve cord, dorsal tubular nerve cord, तो साहब इनमें नर्व कॉर्ड भी नहीं है। तीसरे नंबर पर है गिल स्लिट्स, तो गिल स्लिट्स इनमें हैं तो सही लेकिन डॉर्सल हैं। देखो <clears throat> होनी चाहिए लेटरल, लेकिन इनमें कैसे हैं डॉर्सल, तो चलो इसको मान लेते हैं कि ये है, और टेल भी इनमें एग्जिस्ट नहीं करता। तो चार में से एक करेक्टर तो पूरा है, <clears throat> और ये जो नोटोकॉर्ड वाला है इससे मिलती जुलती कोई चीज है स्टोमोकॉर्ड। इस वजह से इनको हम किस कैटेगरी में रख लेते हैं, हाफ कॉर्डेट। <clears throat> बात समझ में आई कि नहीं? अभी भी देखो ये किसी भी टिपिकल कॉर्डेट का स्ट्रक्चर हो गया है आप लोगों के लिए, this is a typical chordate. अच्छा एक बात और समझो भाई, इसमें ये जो चार करेक्टर हैं इनमें से नोटोकॉर्ड वाले करेक्टर को फिर से एक बार बता दूं आपको। नोटोकॉर्ड के बारे में कई बार चीजें पूछ ली जाती हैं, तो मैं यहां मेंशन कर रहा हूं स्पेसिफिकली आपके लिए नोटोकॉर्ड के बारे में। नोटोकॉर्ड एक तो रॉड के जैसा स्ट्रक्चर है, रॉड लाइक सॉलिड स्ट्रक्चर, एक बात तो हुई ये। दूसरी बात यह है कि ये मीजोडर्मल होता है ओरिजिन में। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये सब में through out the life present नहीं होता। बहुत से ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जिनमें नोटोकॉर्ड तो खत्म हो जाता है और इनकी जगह वर्टिब्रल कॉलम आ जाता है, उनको हम कहते हैं वर्टिब्रेट्स। तो तीसरी चीज क्या याद रखनी है, in case of vertebrates it is replaced by vertebral column.
during the course of development. तो नोटोकॉर्ड के बारे में ये तीन चार बातें आपको पता होनी चाहिए। सदफ, ये एक स्कीमेटिक डायग्राम है। आपसे अगर पूछा जाए, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, आपसे अगर ये पूछा जाए कि what is the location of notochord, तो आप क्या आंसर देंगे? Between nerve cord and alimentary canal. Nerve cord और एलिमेंट्री कैनाल के बीच में ये छड़ के जैसा, रॉड के जैसा structure, this is the location. What is the location of nerve cord? Dorsal most. What is the location of alimentary canal? Ventral. कल परसों किसी ने पूछा था डोर्सल वेंट्रल कैसे डिटरमाइन करते हैं, कंफ्यूजन होता है। तो कॉर्डेटा में आपको सीधे सीधे एक थंब रूल याद रखना है। कॉर्डेटा की बात कर रहा हूं, नॉन कॉर्डेटा की नहीं। जिस सरफेस पर एलिमेंट्री कैनाल होगा वो वेंट्रल सरफेस होगी, जिस सरफेस पर नर्व कॉर्ड होगा वो डोर्सल सरफेस होगी। That is how surfaces are determined in case of chordates. जिधर भी आपका एलिमेंट्री कैनाल एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है ना, और जिस तरफ आपका नर्व कॉर्ड एग्जिस्ट कर रहा है वो सरफेस कौन सी सरफेस होगी बेटा? Dorsal. So I hope this diagram is completely clear to you, but at the same time मुझे बहुत दुख के साथ आपको बताना पड़ रहा है कि अभी भी लाइव सेशंस देख रहे बच्चों की संख्या ज़्यादा है और सेशन को लाइक करने वाले बच्चों की संख्या कम है, जिससे मुझे ये पता चलता है कि आप थोड़ा सा, आ, यूँ कहना चाहिए कि आलसी टाइप के बच्चे हैं और जो काम आपको आते ही कर देना चाहिए वो आप करते नहीं हैं जल्दी से। तो तुरंत प्रभाव से करो भाई इसको, इतना लेट मत करो। चलिए जी, अब हम फाइलम कॉर्डेटा के बेसिक कैरेक्टर्स तो हमने पढ़ ही लिए हैं, है ना। अब मैं आपको कॉर्डेटा के क्लासिफिकेशन का चार्ट समझाता हूं एक, जिससे आपको समझ में आए कि हम कॉर्डेटा में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। Have a look. Now I am drawing a chart for you, phylum Chordata, और इसी के अकॉर्डिंग, इसी के अकॉर्डिंग हम कॉर्डेटा को पढ़ेंगे। तो इस चार्ट को जरा ध्यान से समझिएगा सारे बच्चे। इस चार्ट के बारे में अगर इस चार्ट को आपने ठीक से देख लिया तो आपको कॉर्डेटा के यूं मान के चलें कि 50% क्वेश्चन तो कॉर्डेटा के वैसे ही सॉल्व कर देंगे। So here is phylum Chordata. Chordata को सबसे पहले हम क्लासिफाई करते हैं दो ग्रुप्स में, और जिन दो ग्रुप्स में क्लासिफाई करते हैं उनका नाम क्या है भाई? Acraniata, और दूसरा ग्रुप कहलाता है हमारा Craniata. This is the first division, Acrania and Craniata. Acrania और क्रेनिएटा का डिवीजन किस बेस पर हुआ है ये तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं फिर भी लिखे देता हूं। इस केस में क्रेनियम एब्सेंट है। क्रेनियम समझते हो ना, ब्रेन बॉक्स, ब्रेन के चारों तरफ जो बोन्स है। और इस केस में आपका क्रेनियम या ब्रेन बॉक्स प्रेजेंट है, ठीक है। Cranium absent, cranium present, this was the base of the division. So this is the first initial division of Chordata. ये लीजिए, अब इधर जो आपको ग्रुप दिखाई दे रहा है जिसको हमने लिखा Acraniata, इनको प्रोटोकॉर्डेटा भी बोल दिया जाता है कई बार। Acraniata में हम दो ग्रुप पढ़ने वाले हैं, एक तो हम पढ़ने वाले हैं यूरोकॉर्डेटा और एक हम पढ़ने वाले हैं सिफेलोकॉर्डेटा। ये दो ग्रुप हम इसके अंडर में पढ़ेंगे, Acraniata के अंडर में पढ़ेंगे, urochordata as well as cephalochordata. ठीक है, क्रेनिएट्स को एक और नाम इनके लिए इस्तेमाल किया जाता है, दैट इज वर्टिब्रेटा। अब यहां से आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात पता चलेगी, जरा तवज्जो ध्यान दीजिएगा भाई, है ना, इधर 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 इधर, बातें बंद सारे बच्चे, ठीक है। वर्टिब्रेटा टर्म इस्तेमाल किया ना मैंने। अब यहां एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, एक स्टेटमेंट दिया गया ऑल कॉर्डेट्स आर वर्टिब्रेट्स, दूसरा स्टेटमेंट दिया गया ऑल वर्टिब्रेट्स आर कॉर्डेट्स। तो भाई ऑल कॉर्डेट्स आर वर्टिब्रेट्स तो नहीं हो सकता ना, ऑल वर्टिब्रेट्स आर कॉर्डेट्स, ये बात बिल्कुल ठीक है। और दूसरा, आप कॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा को सिनोनिम्स की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते, they are entirely different thing. Chordata का मतलब जिनमें बेसिक चारों फीचर प्रेजेंट हो, notochord, nerve cord, gill slit, post anal tail. Vertebrata उनको कहेंगे जिनमें, मैं लिखे देता हूं जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं हो, वर्टिब्रेटा उनको कहा जाएगा जिनमें नोटोकॉर्ड की जगह क्या बन जाता है भाई, notochord gives rise to vertebral column. केवल उनको वर्टिब्रेटा कहा जाएगा, हर किसी को वर्टिब्रेटा नहीं बोला जाता, ठीक है। अब देखना जरा, ये जो वर्टिब्रेट्स हैं इनको फिर आगे क्लासिफाई करते हैं। इस चार्ट को समझते ही आपकी आधी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। वर्टिब्रेटा को फिर दो ग्रुप्स में क्लासिफाई किया हमने, एक ग्रुप लिखता हूं यहां एनेथा, एक इधर लिखता हूं नैथोस्टोमेटा। ये वर्टिब्रेटा के डिवीजन्स हैं भाई, two divisions of vertebrates, first is Agnatha, another is Gnathostomata. अब यहां क्या है, इस केस में मैं कहूंगा जॉ एब्सेंट, इनमें जॉ नहीं होता भाई, जबड़ा नहीं होता, और नैथोस्टोमेटा में जॉ प्रेजेंट, इस बेस पर डिवीजन हुआ, ठीक है साहब, जॉ प्रेजेंट और एब्सेंट। एनेथा में हम फिर एक फाइलम पढ़ेंगे, फिर एक ग्रुप पढ़ेंगे, फाइलम नहीं एक ग्रुप पढ़ेंगे जिसका नाम है साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है, ये वाला ग्रुप इसमें पढ़ेंगे। और नेथोस्टोमेटा को हम फिर दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। Now there are two super classes. अब मैं सुपर क्लासेस मेंशन कर रहा हूं यहां। First super class is known as Pisces, जिसमें कि ट्रू फिशेस इंक्लूड की जाती हैं, and the second is Tetrapoda. इस बार हमने डिवीजन कैसे किया, जस्ट अ मिनट, इनको भी बेचारों को कैप्स लॉक में लिखा जाए तो बेहतर है ना, वरना भेदभाव हो जाएगा। टेट्रापोडा, इस बार डिवीजन किस बेस पर हुआ प्यारे बच्चों? इस बार डिवीजन इस बेस पर हुआ कि इनमें तो लिम्स एब्सेंट होते हैं और इनमें लिम्स प्रेजेंट होते हैं। लीजिए, ठीक है। और फाइनली टेट्रापोड्स में चार क्लासेस आ गई, that is Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia. ये चारों ग्रुप आपके किसमें इंक्लूड कर लिए गए? टेट्रापोडा में। ये लीजिए, तो ये आपका कॉर्डेटा के क्लासिफिकेशन का एक चार्ट हो गया। इसको जरा एक बार फिर से समझ लीजिए। फिन्स के बेसिस पर भी हो सकता है क्या? अरे भाई रुको तो सही, फिन्स विन्स पे तो चलेंगे, मूव करेंगे। सेशन को लाइक करो, सेशन को शेयर करो, सारे के सारे बच्चे, आलस्य मत किया करो इसमें, ठीक है। इसके लिए सेल्फ मोटिवेटेड रहा करो। जैसे मैं सेल्फ मोटिवेटेड रहता हूँ ना तुमको पढ़ाने के लिए, कंसेप्ट्स क्लियर करने के लिए, और मेरा पर्पज़ यही होता है कि जो मैं सम-, मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर जो चीज़ है उसको थोड़ा ईजी करके समझाऊँ, जिससे तुम्हारे दिमाग में घुस जाए, डाउनलोड हो जाए। तो ऐसे ही सेल्फ मोटिवेशन होना चाहिए इस चीज़ के लिए कि सर का सेशन चल रहा है, इसको लाइक भी करेंगे और शेयर भी करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक स्प्रेड करेंगे इसको, है ना। चलो अब सुनो ज़रा, वापस से मैं एक बार ये चार्ट समझा रहा हूँ, फिर इस चार्ट के अकॉर्डिंग आगे मूव करेंगे। फाइलम कॉर्डेटा को हम सबसे पहले दो ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं, जो अभी घूमते फिरते अभी आए हैं ना बच्चे, जिनकी आंखें अभी खुली है, नींद अभी खुली है, शुरू की चीज़ें नहीं पढ़ी, एक बार फिर से शांति से बैठ जाओ, समझा रहा हूँ। कॉर्डेटा ये सबसे डेवलप्ड फाइलम है भाई, सबसे विकसित फाइलम। Acraniata और क्रेनिएटा। Acraniata मतलब जिनमें ब्रेन बॉक्स नहीं होता, ब्रेन बॉक्स नहीं होता मतलब ब्रेन भी नहीं होता, आप तो ये मान के चलो। बॉक्स क्यों प्रेजेंट होगा? ब्रेन को कवर करने के लिए, नहीं तो हेड नहीं होता इनमें, दिमाग नहीं होता है, मान के चलो। तो Acraniata में क्रेनियम नहीं है, इसमें दो ग्रुप हम पढ़ते हैं, यूरोकॉर्डेटा एंड सिफेलोकॉर्डेटा।
दूसरा आता है क्रेनिएटा। सीधी सी बात है, क्रेनियम प्रेजेंट है। तो जैसे इसमें हमने यूरो और सेफेलोकॉर्डेटा लिखा, इसमें केवल एक टर्म लिखा मैंने वर्टिब्रेटा। तो वर्टिब्रेटा और क्रेनिएटा को आप सिनोनिम्स की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहीं से ये रहस्योद्घाटन भी होता है। इस रहस्य के बारे में हमें पता चलता है कि साहब वर्टिब्रेटा और कॉर्डेटा सिनोनिम्स नहीं है। Vertebrates are a part of chordates, या वर्टिब्रेट्स उन कॉर्डेट्स को कहेंगे जिनमें नोटोकॉर्ड तो खत्म हो जाता है during the course of development और उसकी जगह उसको रिप्लेस कर देता है वर्टिब्रल कॉलम। ऐसे ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं वर्टिब्रेट्स। तो ये बात जरा दिमाग में अच्छे से, दिमाग में अच्छे से घुसा लेना इस बात को, है ना, जिससे कि आगे समस्या ना आए। अब आगे चलो। अब ये जो वर्टिब्रेटा आपको दिख रहा है, इस वर्टिब्रेटा को फिर दो ग्रुप में डिवाइड किया, ए नेथा एंड नेथोस्टोमेटा। नेथा का मतलब होता है जबड़ा, है ना। जैसे आपने पढ़ा होगा ना कि एवोल्यूशन के चैप्टर में पढ़ते हैं हम, प्रोग्नेथस आगे की तरफ निकला हुआ जबड़ा, ऑर्थोग्नेथस नीचे वाला, हाइपोग्नेथस जो कॉकरोच में होता है वर्टिकली नीचे की तरफ गया हुआ। So G N A T H A gnatha, ये जो टर्म है इट रिप्रेजेंट जॉ। जब मैं लिखता हूँ ए नेथा, इसका मतलब इनमें जॉ नहीं है, जबड़ा नहीं है। इसमें एक ग्रुप इंक्लूड किया जाता है साइक्लोस्टोमेटा, इसको पढ़ेंगे। और जब हम इधर आते हैं, और जब हम इधर आते हैं नैथोस्टोमेटा, इसका मतलब इनमें जबड़ा प्रेजेंट है। अब यहां इनको हमने दो सुपर क्लासेस में डिवाइड कर लिया है भाई। ये जो चीजें मैंने मेंशन की हैं they are exactly super classes. Super class Pisces जिसमें कि फिशेज आती हैं, लिम्स नहीं होंगे इनमें, एंड सुपर क्लास टेट्रापोडा जिनमें कि लिम्स प्रेजेंट होंगे। और यहां फिर चार क्लासेस आ गई, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स एंड मेमेलिया। तो अब हमारे पास कॉर्डेटा में पढ़ने के लिए कितनी चीजें हो गई, one two urochordata, cephalochordata, cyclostomata तीन, फिर पाइसिस चार, पाँच, छः, सात और आठ। ये आठ ग्रुप्स हैं जिनके बारे में हमें थोड़ी थोड़ी जानकारी पढ़नी है, थोड़ी थोड़ी जानकारी सबके बारे में होनी चाहिए। ठीक है, चलो जी, good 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 good. चलो, अरे इधर ध्यान दो, चैटिंग वेटिंग मत करो भाई। अब हम स्टार्ट करते हैं साहब। देखो यहां से स्टार्ट कर रहा हूं, अब देखना ये जो लिखा है ना सबसे पहले, इसकी तरफ नजर डालो, यूरोकॉर्डेटा, ये सबसे पहला ग्रुप है जो मैं डिस्कस कर रहा हूं। तो आइए यूरोकॉर्डेटा पर आते हैं। इस ऑर्गेनिज्म को देखो जरा, ये एक अजीब सी पोजीशन है। डेवलप्ड फाइलम में एक ऑर्गेनिज्म आ गया है, लेकिन एसिमेट्रिकल है, एक तो इसकी सिमेट्री नजर नहीं आ रही है, दूसरा ये जमीन से चिपका हुआ है, इसमें मूवमेंट नहीं है। तो ये दोनों बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। कॉर्डेटा में ऐसे ऑर्गेनिज्म न के बराबर हैं या हैं ही नहीं, यूं कहना चाहिए, इसको एक को छोड़ दो तो।
ठीक है ना। यूरोकॉर्डेटा को अगर हम छोड़ दें तो यूरोकॉर्डेटा में जो दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट बातें आप सब बच्चों को पता होनी चाहिए। देखो सबसे पहला, मरीन वाटर्ड है वो तो चलिए कोई खास बात नहीं। सेसाइल होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कॉर्डेटा में आप सेसाइल ऑर्गेनिज्म नहीं ढूंढ पाएंगे, और जो परमानेंटली अपनी सबस्ट्रेटम से चिपके रहते हों, जमीन से चिपके रहते हों, ऐसा ऑर्गेनिज्म और कोई नहीं मिलेगा। रेयर केस है तो याद रखिए। कॉर्डेटा में एसिमेट्रिकल ऑर्गेनिज्म भी आपको ढूंढे से नहीं मिलेगा, क्योंकि कॉर्डेटा में सारे के सारे मेंबर्स जो होते हैं वो बायलैटरली सिमेट्रिकल होते हैं। एसिमेट्रिकल ढूंढना बहुत मुश्किल है, रेयर, इसी ग्रुप में मिलेंगे अगर मिलेंगे तो। तीसरा, इनका लार्वा जो है वो भी टेडपोल ही कहलाता है, लेकिन उसका पूरा नाम हम लिखेंगे एसिडियन टेडपोल। फ्रॉग का लार्वा भी टेडपोल कहलाता है, इनका लार्वा भी टेडपोल कहलाता है। डिफरेंशिएट कैसे करेंगे? फ्रॉग में हम टर्म इस्तेमाल करते हैं सिंपल टेडपोल, यहां हम कहते हैं एसिडियन टेडपोल। अब यहां एक बात समझिए जरा, इसको ट्यूनिकेटा क्यों कहा? Why this group is known as tunicata? ध्यान से समझिएगा। Their body is covered by a loose test और ट्यूनिक। ये देखो, ये थैले के जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, जिसने बॉडी को चारों तरफ से घेर रखा है। ये ट्यूनिसिन करके एक सब्सटेंस आता है, उस सब्सटेंस का बना होता है। क्या हो गया भगवती, क्या समस्या आ गई अचानक से? इस क्लास के नोट्स कहां पर मिलेंगे? रोजाना यही चीज बतानी पड़ती है मेरे को। टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन करो। ये जो क्लास चल रही है ना, जो यूट्यूब सेशन चल रहा है, भगवती और बाकी बच्चे जिनको नहीं पता है वो भी सुन लो। इसके डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, टेलीग्राम लिंक लिखा हुआ मिलेगा। उसको जब प्रेस करोगे तो आप इसके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लोगे। इसके टेलीग्राम चैनल पर डेली बेसिस पर हम जितनी भी क्लासेस होती हैं उसके नोट्स पोस्ट करते हैं, हैंड रिटन। जैसे अभी जितनी भी चीज़ें मैं यहाँ लिख रहा हूँ ये सारी चीज़ें पोस्ट हो जाएंगी क्लास खत्म होने के पाँच मिनट में। सारे लिंक्स शेयर होते हैं, हैंड रिटन नोट्स पोस्ट होते हैं, डब्ल्यू पी पी एस पोस्ट होती हैं, पोल्स ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं, और जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो सारी वहाँ स्पेशल क्लासेस के लिंक भी शेयर होते हैं। तो सारे बच्चे इसको ध्यान रखो। ये देखो बच्चों ने लिखकर भेज दिया, एक और पर्सनल ग्रुप भी है मेरा, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। शशि थैंक यू बेटा। चलो, तो body is covered by a loose test और ट्यूनिक, ये बात याद रखना है। अच्छा, अब यहां एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आती है, वो इंटरेस्टिंग बात क्या है जरा इसको पढ़ो, क्या लिख रखा है।
रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, ये बड़ी स्पेसिफिक चीज है और इस पर दर्जनों बार, डजन्स ऑफ टाइम क्वेश्चन पूछे गए हैं, लेकिन बहुत से बच्चों को, जबकि मैं कहता हूं 90% ऑफ द students को यह क्लैरिटी नहीं है, ठीक है ना। तो आज मैं आपको इसके बारे में बताने जा रहा हूं कि रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस होता क्या है। मेटामॉर्फोसिस का मतलब तो समझते हो, बिल्कुल सरल करके कहूं तो मेटामॉर्फोसिस का मतलब होता है conversion of larva into adult. जब कोई लार्वल स्टेज किसी एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है तो उसे हम कहते हैं मेटामॉर्फोसिस। यहां मॉर्फो टर्म आ गया है। मॉर्फो का मतलब क्या होता है? अपीयरेंस। यानी कि जब लार्वा एडल्ट में कन्वर्ट होगा तो यूजुअली उसकी मॉर्फोलॉजी चेंज हो जाती है। जैसे टेडपोल फ्रॉग में बदलता है तो टेडपोल में तो लिम्स नहीं थे, फ्रॉग में लिम्स आ जाते हैं। टेडपोल में तो गिल्स थे, फ्रॉग में गिल्स खत्म हो जाते हैं, केवल लंग्स बच जाते हैं। टेडपोल तो एक्वेटिक था, फ्रॉग कैसा हो जाता है? एम्फीबियस। टेडपोल तो आपका हर्बीवोरस था, फ्रॉग कैसा हो जाता है? ऑमनीवोरस। टेडपोल में तो हार्ट टू चैम्बर्ड था, फ्रॉग में हार्ट हो जाता है थ्री चैम्बर्ड। तो ऐसे करके मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, एनाटॉमिकल चेंजेस आते हैं during the conversion of larva into adult. Larva से जब एडल्ट बनता है तो। अब जरा ध्यान से सुनो, रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। अगले पांच मिनट अगर शांति से बैठे रहे, ये आपस की जो चुहल चल रही है, बातचीत चल रही है, इसको पांच मिनट के लिए अगर बंद कर दिया तो रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस कभी नहीं भूलोगे। That is a promise. So be sincere and focus. यहां पर इस तरफ तवज्जो, ध्यान, कंसंट्रेशन, जो भी कहें आप, है ना। सुनो, रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस का मतलब क्या है, मैं यहां आपके लिए टेबुलर फॉर्म में मेंशन करता हूं। एक तो है हमारे पास इस ऑर्गेनिज्म का लार्वा। पहले तो मैं आपको बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर्स की लिस्ट बना दूं यहां। बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर्स आपको पढ़ा चुका हूं, बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर तो बिल्कुल आसानी से लिखा जा सकता है। सबसे पहले नंबर पर क्या होता है? नॉटोकॉर्ड। दूसरे नंबर पर क्या होता है? डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड। तीसरे नंबर पर क्या होता है? गिल स्लिट्स। और चौथे नंबर पर क्या होता है? Post anal tail. ये चार कैरेक्टर तो आप जानते ही हैं। जरा ध्यान से अब आपको लार्वा और एडल्ट का कंपैरिजन बताता हूं। इनका लार्वा क्या कहलाता है भाई, देखना जरा, हैव अ लुक। इनका लार्वा कहलाता है एसिडियन टेडपोल।
एसिडियन टेडपोल लार्वा। ये कलर दिख रहा है कि नहीं तुम लोगों को? एसिडियन टेडपोल लार्वा। और इधर है आपका एडल्ट यूरोकॉर्डेट। एडल्ट यूरोकॉर्डेट में इसका नाम ही लिखे देता हूं यहां पर, हर्डमैनिया। अब जरा ध्यान से सुनना मेरी बात को। जब हम इनके लार्वा और एडल्ट का कंपैरिजन करते हैं, प्यारे बच्चों, क्या हो गया भाई? एल्विन यादव, एल्विन यादव बेटा क्या बात हो गई? क्या मैंने कोई चुटकुला सुनाया तुमको? हैं? क्यों हंस रहे हो ऐसे बुक्का फाड़ के जोर से? इतना जोर से हंसने की क्या जरूरत है? ऐसा तो कोई जोक अभी क्रैक नहीं किया है हमने, ठीक है। सुनिए जरा ध्यान से, I am repeating it again just for five minutes, be calm, stay focused. इसके लार्वा और इसके एडल्ट का जब कंपैरिजन करते हैं, इसके लार्वा और इसके एडल्ट का जब कंपैरिजन करते हैं तो हमें क्या पता चलता है कि लार्वा में ये जो चार बेसिक कॉर्डेट करेक्टर मैंने आपको बताया, ये चारों करेक्टर्स एग्जिस्ट करते हैं। ये करेक्टर भी है, ये करेक्टर भी है, ये करेक्टर भी है, ये करेक्टर भी है। लार्वा में चारों करेक्टर्स हैं। लेकिन जब आप एडल्ट को देखोगे तो एडल्ट में न तो नोटोकॉर्ड है, न पोस्ट एनल टेल है, गिल स्लिट्स प्रेजेंट हैं, dorsal tubular nerve cord present है but in the form of ganglion. अब जरा मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। हमारे सामने लार्वा रख दिया जाए, इनका एसिडियन टेडपोल लार्वा रख दिया जाए, और एक हमारे सामने इनका एडल्ट रख दिया जाए, दैट इज हर्डमैनिया, और हमसे पूछा जाए कि साहब इनमें से ज्यादा डेवलप्ड कौन सा नजर आता है आप, तो हम क्या कहेंगे? हम ये कहेंगे कि ये ज्यादा डेवलप्ड है। क्यों? क्योंकि इसमें कॉर्डेटा के चारों करेक्टर्स हैं, all basic chordate characters are present in the larval stage. लेकिन जब लार्वा से एडल्ट में कन्वर्जन हुआ, लार्वा से एडल्ट का कन्वर्जन क्या कहलाता है? इसी कन्वर्जन का नाम तो मेटामॉर्फोसिस है, आपको बताया ना, ये मेटामॉर्फोसिस हो रहा है। और इस मेटामॉर्फोसिस के दौरान हो क्या रहा है? More developed larva. More developed क्यों कह रहा हूं मैं? क्योंकि कॉर्डेटा के चारों करेक्टर है इसमें, कन्वर्ट हो रहा है लेस डेवलप्ड एडल्ट में।
क्योंकि इसमें कॉर्डेटा के केवल दो ही करेक्टर एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इस तरीके का मेटामॉर्फोसिस जिसमें एक ज्यादा डेवलप्ड लार्वल स्टेज कम डेवलप्ड एडल्ट में कन्वर्ट हो रहा हो, ऐसे मेटामॉर्फोसिस को हम क्या कहेंगे? मेटामॉर्फोसिस इन रिवर्स डायरेक्शन, उल्टी दिशा में मेटामॉर्फोसिस होने लग गया। इसी के लिए हमने क्या टर्म इस्तेमाल किया बेटा? We used the term retrogressive metamorphosis. I hope now it is completely clear to all of you. Retrogressive metamorphosis से रिलेटेड क्वेश्चन गलत तो नहीं करोगे भाई? अब give me a thumbs up अगर आपको समझ में आ गया है तो जरा रिस्पॉन्स दीजिए, मुझे पता चले कि आप लोगों को ये क्लियर हो गया है। जल्दी, शाबाश, सारे के सारे बच्चे, कोई कंफ्यूजन नहीं बचना चाहिए किसी को भी। वैष्णवी, अनन्य, प्रणब, आयशा, राहुल, मुस्कान, मनीष, रंगा, नीरज, अंशिका, भगवती, एल्विन, गौरव चौधरी, चलो सारे बच्चों को समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है। अब जरा वापस पीछे की तरफ चलते हैं। लार्वा पजेस, देखो क्या लिखा था मैंने, larva possess all basic chordate characters and adult possess only gill slits. Gill slit तो होंगे, और मैंने क्या लिखा है, जो आपका डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड है ये होगा but in the form of ganglion, tubular format में नहीं होगा। So we can say a more developed larva converts into less developed adult and this is known as retrogressive metamorphosis. इससे सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो यही पूछे गए। एग्जाम्पल में बस एक ऑर्गेनिज्म का नाम याद रखें, दैट इज हर्डमैनिया, और इस हर्डमैनिया को हम सी स्क्वर्ट भी कहते हैं। This is Herdmania, also known as sea squirt. Squirt का मतलब समझते हैं, फव्वारा। तो ये जो अपर्चर दिख रहा है ना आपको, इसके दो अपर्चर दिख रहे हैं, एक ये वाला अपर्चर दिख रहा है, एक ये वाला अपर्चर दिख रहा है। ये यहाँ से पानी निकलता है, फव्वारे की तरह पानी बाहर निकलता है, ठीक है, शाबाश। हाँ सदफ, क्या बात हो गई बेटा, क्या समस्या हो गई सदफ और मुस्कान, आप दोनों को कुछ इशू है, बोलिए जरा जल्दी से पूछिए, फिर मैं आगे चलूंगा। सिफेलोकॉर्डेटा भी पढ़ा दूं आप लोगों को जल्दी से।
क्लियर? चलो मेरे पास कोई सवाल नहीं आया अभी। Now let us move forward. तो अब देखो जरा, इसमें से यूरोकॉर्डेटा वाला सेगमेंट पढ़ लिया है, अब आते हैं इस वाले सेगमेंट पर जिसका नाम है सिफेलोकॉर्डेटा। ये दूसरा ग्रुप, Acraniata का एक ग्रुप पढ़ लिया, दूसरा ग्रुप अब पढ़ा रहा हूं आपको सिफेलोकॉर्डेटा, जरा ध्यान से। हाँ बिल्कुल, इसको सी पोटैटो भी कहते हैं, ये भी लिख लीजिए, बिल्कुल ठीक बात है, समुद्री आलू। चलो सिफेलोकॉर्डेटा जल्दी से देखो, सिफेलोकॉर्डेटा का मीनिंग क्या है। सिफेलोकॉर्डेटा को हम एक टर्म इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, पहले जरा यहां देखिए, ये जो टर्म मैंने लिख रखा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको कहते हैं first complete chordate. First complete chordate Urochordata को नहीं कहा जाता है क्योंकि उनके एडल्ट में केवल एक ही करेक्टर बचता है। इनके एडल्ट में चारों कॉर्डेट करेक्टर्स परसिस्ट करेंगे। All chordate characters are found in adults also and that is why they are known as first complete chordate. प्रथम पूर्ण कशेरुकी है ना, पहले कंप्लीट कॉर्डेट है ये, मरीन वाटर्ड होते हैं और इनमें एक ऑर्गन मिलता है जिसको कहते हैं व्हील ऑर्गन, या इसी का नाम है ऑर्गन ऑफ मुलर। माउथ के नजदीक होता है जो सर्कुलर वाटर करंट प्रोड्यूस करता है, और इस ऑर्गन ऑफ मुलर की वजह से इनमें फिल्टर फीडिंग का मैकेनिज्म पॉसिबल हो पाता है। इनमें फीडिंग का मैकेनिज्म होता है फिल्टर फीडिंग। फिल्टर फीडिंग का मतलब क्या होता है कि जो वाटर करंट है, पानी की जो धाराएं हैं, उन वाटर करंट्स में से माइक्रोस्कोपिक फूड पार्टिकल्स को तो पिक कर लेना और जो बड़े साइज के फूड पार्टिकल्स हैं उनको छोड़ देना, जाने देना, ये काम कहलाता है फिल्टर फीडिंग। और बहुत से ऑर्गेनिज्म में होता है फिल्टर फीडिंग, केवल इसी में नहीं होता है, पर यह टर्म याद रहे, ठीक है। और यहां भी आपको केवल एक ही एग्जाम्पल याद रखना है, दैट इज एम्फिऑक्सस और ब्रैंकियोस्टोमा। दिस इज एम्फिऑक्सस और वी कैन से ब्रैंकियोस्टोमा। और जो कॉमन टर्म इसके लिए इस्तेमाल करते हैं दैट इज लेंसलेट। लेंसलेट किसी भी ऐसी चीज को हम कह सकते हैं जिसके दोनों किनारे, दोनों सिरे जिसके नुकीले हों। कृष्णचंद कहते हैं सर्कुलर वाटर करंट क्या होती है। पानी को यूं घुमा दें, अगर एक बाल्टी लीजिए, बकेट लीजिए या एक छोटा सा पॉट लीजिए और उस बर्तन में पानी डाल के उसको घुमा दीजिए यूं, तो ये वाटर करंट जनरेट होंगी ना, वो कैसी है? सर्कुलर वाटर करंट है, गोल गोल घूमने लगेगा पानी, that is circular water current. Simple, सरल, साधारण, आसान, इजी, ठीक है। कई बार देखो साइंटिफिकली नहीं, हम्म दीपा कह रही है, दीपा शिंदे कह रही है गैंग्लियन क्या होता है? सुनो भाई जल्दी से देख लो, गैंग्लियन का मतलब क्या होता है, व्हाट इज गैंग्लियन? अगर नर्वस सिस्टम आपने पढ़ रखा है तो आपने गैंग्लियन तो पढ़ रखे होंगे, aggregated masses of nervous tissue, nervous tissue की गांठें, मासेस जो हमारी बॉडी में जगह जगह मिलते हैं, उनको गैंग्लियन कहते हैं। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से बाहर कहीं भी नर्वस टिश्यू अगर इकट्ठा हो गया तो वो गैंग्लियन कहलाएगा, ठीक है, एडिशनल नर्वस मास। क्लियर? तो अब हमने ये दो चीजें पढ़ ली हैं भाई, देखना जरा, यूरोकॉर्डेटा सिफेलोकॉर्डेटा, यानी Acraniata वाला सेगमेंट हमने क्लियर कर लिया है। अब हम मूव करेंगे वर्टिब्रेटा पर। वर्टिब्रेटा में सबसे पहले पढ़ेंगे cyclostomata. So just a minute, पहले मैं जरा यहां आ जाऊं। यहां तक का सारा मामला सारे बच्चों को क्लियर है कि नहीं? रश्मि, अब मैं आपके जरा दो तीन मिनट मैसेजेस देख लेता हूं क्योंकि फिर मुझे क्लास को छोड़ना भी पड़ेगा। बेटा अभी हम neet ug के लिए पढ़ा रहे हैं, लेकिन neet ug के सिलेबस से अगर आपको बेनिफिट होता है, फ़ायदा होता है, तो आप इन क्लासेस को लीजिए। सिलेबस तो वही है ना, टेक्सोनॉमी चलेगी, टेक्सोनॉमी के बाद टिश्यू आएगा, मॉर्फोलॉजी आएगा, फिजियोलॉजी आएगा, रिप्रोडक्शन एम्ब्रियोलॉजी आएगा, एवोल्यूशन आएगा, बायोटेक्नोलॉजी आएगा, डिजीजेज आएंगे, इम्यूनोलॉजी आएगा, यही सारी चीज़ें सीक्वेंस में आती रहेंगी, है ना। खुशबू, हेड लाइक स्ट्रक्चर नहीं है, लेकिन सिफेलोकॉर्डेटा का मीनिंग क्या है? सिफेलो यहां मीनिंग हो गया एंटीरियर मोस्ट, और कॉर्डेटा का मतलब हो गया यहां नोटोकॉर्ड, यानी नोटोकॉर्ड इनकी बॉडी के आगे से पीछे तक एंटीरियर मोस्ट रीजन तक फैली रहती है, स्प्रेड रहती है, दैट इज द मीनिंग, ठीक है ना। हाँ, लेंसलेट को मतलब, लेंसलेट का मतलब फ्यूजीफॉर्म बोल सकते हैं। अब जिन नालायक बच्चों ने इस सेशन को लाइक नहीं किया अभी तक, वो इस सेशन को तुरंत लाइक कर देंगे, क्योंकि अब मैं इस सेशन को कंक्लूड कर रहा हूं। आगे अंकित सर आपका इंतजार कर रहे हैं, पढ़ाना तो मुझे बहुत कुछ था इसमें। देखो क्या सुंदर सुंदर मछलियां हैं, इनके बारे में कल जानकारी लेंगे हम। Bony fishes, cartilaginous fishes, lung fishes और बाकी सारी की सारी चीज़ें इनके बारे में कल पढ़ेंगे। आज अभी इतना ही मामला डिस्कस होगा। अब ज़रा इसको याद कर लें सारे के सारे बच्चे, प्लस कोर्स को जब भी सब्सक्राइब करेंगे तो BDEV, ठीक है, इसको ज़रा याद रखेंगे, कोड को, कोड को इस्तेमाल करेंगे और फिर सब्सक्राइब करेंगे। आपको टेन परसेंट स्कॉलरशिप तो खैर मिल ही जाएगी, किसी भी कोड को आप इस्तेमाल करें, किसी भी एजुकेटर के कोड को इस्तेमाल करें। But if you want to come in direct contact with me, you want to come in my mentorship, you want to come in my guidance, then you must use this, because I will receive a message as soon as you subscribe any of the course on Unacademy Plus by using this particular code, and then I will be responsible for all your grooming and all your, uh, development during the during the study as well as during the courses. तो चलिए अब मैं कंक्लूड करता हूं बच्चों, प्यारे बच्चों। अंकित सर आपका इंतजार कर रहे होंगे और आज मैंने थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ले लिया, मुझे तीन मिनट पहले ही क्लास खत्म कर देनी चाहिए थी, बट ओके अभी इसको कंक्लूड करते हैं। गुड बाय। दो मिनट का ब्रेक लीजिए और फिजिक्स की क्लास में जाइए। It is going to be an amazing session. Class miss मत कीजिए, कोई भी किसी भी सेशन में कोई क्लास मिस मत कीजिए। चलिए टाटा बाय बाय।